Hello students, IB technical classes के अंदर आप सबका स्वागत है। आज हम लोग HRC fuse with tripping device या ट्रिपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ ये लगा होता है, यानी इस प्रकार का ये HRC Fuse है कि जो सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करा सकता है। ठीक है, तो आज हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, HRC fuse with tripping device, और दूसरा हम लोग High voltage fuse, ये दोनों कौन सा फ्यूज़ है, तो ये आपका High voltage fuse है और इसके अंदर दो टाइप, एक कार्टेज टाइप फ्यूज़, दूसरा लिक्विड टाइप फ्यूज़। ये सारी बात करेंगे। तो मेनली तौर से सिलेबस में हमको HRC Fuse समझना है। तो इससे पहले हम लोग HRC Fuse की बात किया था, किट कैट फ्यूज़ की बात किया था। अब HRC Fuse के अंदर एक और टाइप है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, HRC fuse with tripping device. तो इसके अंदर क्या खासियत खूबी है कि ये जो HRC Fuse है पहले की तरह ही होगा, यानी आपका जो हम लोग आ, बीच में मटेरियल भरते थे, पाउडर भरते थे, इसके अलावा लास्ट में हम लोग ब्रास इंड लगाते थे, कैप लगाते थे, सेम बाकी सारा चीज़ लगभग सेम होता है। सिर्फ इसके अंदर ये खूबी खासियत होती है, विशेषता होती है कि इसके अंदर ट्रिपिंग मैकेनिज्म या ट्रिपिंग डिवाइस लगा होता है, जिसकी वजह से आपका फ्यूज़ जब आपका मेल्ट होगा, यानी फ्यूज़ वायर मेल्ट होगा, तो साथ ही साथ ये क्या करा देगा, सर्किट ब्रेकर को ट्रिप भी करा देगा। यानी ये आपका सेंसिंग डिवाइस के ऐसा भी काम करेगा, एक तो प्रोटेक्टिंग डिवाइस की तरह काम कर ही रहा है, दूसरा सेंसिंग डिवाइस की तरह भी काम करेगा और आपका सर्किट ब्रेकर को ट्रिप कराएगा, जिसकी वजह से ओवरऑल आपका जो भी ओपन सर्किट का काम था वो कंप्लीटली ओपन सर्किट का काम होगा। ठीक है, तो ये इसके अंदर हम लोग ट्रिपिंग मैकेनिज्म या ट्रिपिंग डिवाइस लगा होता है जो सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करा देता है और ये भी आपका फॉल्ट को इंटरप्ट कराएगा, साथ ही साथ आपका सर्किट ब्रेकर को भी ट्रिप कराएगा। तो किस तरह से, पहले संरचना देख लीजिए, फिर इसका ऑपरेशन बता देंगे। तो संरचना के अंदर कोई खास चीज़ नहीं है, पहले की तरह है, यानी सिरामिक बॉडी लगा हुआ, ये जो हमने साइड में दिखाया हुआ है डैश डैश से, ये आपका क्या है, सिरामिक बॉडी है और इसी बॉडी के अंदर पाउडर भरा हुआ होगा और ये पाउडर यानी आपका सैंड भरा हुआ हो या मार्बल का डस्ट भरा हुआ हो, जिसकी वजह से आपकी इसकी रप्चरिंग कैपेसिटी हाई होती है। ठीक है, तो और बाकी जो लास्ट में देख रहे हैं ये दो किनारा सिमिलरली यहाँ पर भी ये वाला आप देख रहे हैं, तो ये आपका क्या है, ये जो वाला पोर्शन जो है लास्ट एंड दिखाया हुआ है। लास्ट एंड कहने का मतलब कैप है। तो ये आपका पूरा सिरामिक बॉडी हो गया, दोनों साइड आपका क्या है, एंड लगा हुआ है, कैप लगा हुआ है, मेटेलिक बॉडी है, ब्रास का बना हुआ होता है, समटाइम कॉपर का भी बना हुआ होता है। और इसी दोनों के एंड में फिर क्या करेंगे हम लोग, लिंक लगाएंगे, यानी आपका फेस वायर को इसके साथ कनेक्ट करेंगे। तो आपका ये लास्ट एंड होगा आपका। अब इसके अलावा अंदर में क्या क्या लगा हुआ है, तो एक नहीं बल्कि नंबर ऑफ सिल्वर एलिमेंट, नहीं नहीं एक फ्यूज़ वायर नहीं होता है, बहुत सारा फ्यूज़ वायर हम लोग यूज़ करेंगे। तो आपका सिल्वर फ्यूज़ एलिमेंट है और एक की जगह यहाँ पर चार, इससे ज़्यादा भी होगा। और ये आपका क्या करेगा, सिस्टम के अंदर ये फ्यूज़ वायर जो है सिल्वर का होगा। और सिल्वर का क्यों यूज़ कर रहे हैं हम लोग, तो इसकी जो रेसिस्टेंस होती है कम होती है, यानी नॉर्मल कंडीशन में इसके अंदर लॉसेस कम होता है। और ये इसके साथ सिल्वर फ्यूज़ के साथ साथ हमारा क्या लगा हुआ है, एक दूसरा वायर हम लोग लगाए हुए हैं, जिसको कौन, जिस मटेरियल से बना है, तो टंगस्टन एलिमेंट यानी टंगस्टन का बना हुआ। और टंगस्टन का रेसिस्टेंस हाई होता है, यानी करंट को सहने की क्षमता इसके अंदर हाई होगी, जबकि फॉल्ट करंट यदि होगा तो ये बहुत जल्दी आपका मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा। तो अब देखिए ये एक्चुअल कनेक्शन इसके अंदर दिखाया हुआ नहीं है, इस तरह से सिंपल आपको समझाने के लिए डायग्राम बनाया हुआ है, लेकिन वास्तव में ये आपस में जो कनेक्शन है ये आपका आ, सिल्वर एलिमेंट यानी सिल्वर वायर और टंगस्टन एलिमेंट, ये दोनों आपस में कैसा होगा, पैरेलल में कनेक्ट होगा। और जैसे ही नॉर्मल करंट हो रहा है तो कौन सा पाथ चूज करेगा, तो लो रेसिस्टेंस वाला पाथ, यानी करंट आपका सिल्वर वायर से यूज होगा और सिल्वर वायर से होता हुआ आपका बाहर यानी सर्किट के अंदर कनेक्ट होगा। लेकिन जैसे ही आपका फॉल्ट होता है और फॉल्ट होने की स्थिति में आपका सिल्वर वायर मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा, तो अब करंट कहाँ से फ्लो होने लगेगा, अब करंट आपका टंगस्टन एलिमेंट से फ्लो होने लगेगा। पहले नहीं हो रहा था, क्यों? क्योंकि दूसरा पाथ हम लोग दिए हुए थे सिल्वर वायर वाला, और वो पाथ अच्छा कंडक्टर होता है, उसका अच्छा कंडक्टेंस होता है, जिसकी वजह से करंट आपका नॉर्मल सिल्वर वाला, सिल्वर वाला जो पाथ है वो चूज करेगा। लेकिन अब यदि फॉल्ट होता है और ये मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा, तो अब करंट का क्या, कौन सा पाथ चूज करेगा, तो दोनों पैरेलली कनेक्ट है, तो अब आपका टंगस्टन वाला वायर के माध्यम से करंट फ्लो होगा। ठीक है, अब टंगस्टन के वायर से आपका फ्यूज यानी short current, short circuit current flow होने लगा। तो अब यहाँ पर क्या करते हैं, चूंकि इसको हमको इसको भी मेल्ट कराना है, क्योंकि अब फॉल्ट हो चुका है, करंट की वैल्यू बढ़ चुकी है, तो करंट अब कहाँ से फ्लो होने लगा, आपका टंगस्टन वायर से फ्लो होने लगा। तो अब टंगस्टन में एक हम लोग वीक पॉइंट बनाते हैं, वीक पॉइंट या वीक लिंक कहेंगे, या इसी को हम लोग फ्यूजिंग पॉइंट भी कहेंगे, यानी ऐसा पॉइंट जो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाए, पिघल जाए और ओपन हो जाए। क्योंकि अब फ्यूज वायर तो सिल्वर तो मेल्ट हो चुका है, यानी करंट की वैल्यू बढ़ चुकी है, तो अब ये भी मेल्ट होना चाहिए। इसकी वजह से इसमें हम लोग क्या लगाए हुए हैं, एक वीक पॉइंट यानी कमज़ोर पॉइंट लगाए हुए हैं, जो बहुत जल्दी फॉल्ट की स्थिति में मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा और सर्किट आपका ओपन होगा। तो ये फ्यूजिंग लिंक होता है। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या होता है, केमिकल चार्ज हम लोग रखते हैं, यानी केमिकल कुछ यहाँ पर प्रॉपर्टी, केमिकल रिएक्शन होगा, जिसकी वजह से ये क्या करेगा, आपका जो प्लंजर है इसको ऊपर की तरफ धकेलेगा। प्लंजर मतलब ये एक तरह से आपका पिस्टन की तरह काम करेगा और फॉल्ट की स्थिति में जैसे ये लिंक मेल्ट हुआ, पिघला, यहाँ पर कुछ रिएक्शन हुआ, केमिकल रिएक्शन, और ये क्या करेगा, इसको प्लंजर को ऊपर की तरफ ढकेलेगा। और जैसे प्लंजर ऊपर की तरफ होगा तो ये ओपन सर्किट तो होगा ही, यानी फ्यूज़ आपका फॉल्ट करंट इंटरप्शन तो होगा ही, साथ ही साथ ये प्लंजर क्या करेगा, ऊपर जाकर धक्का मारेगा, जिसकी वजह से सर्किट ब्रेकर क्या हो जाएगा, ट्रिप हो जाएगा। और यही सर्किट इसके अंदर यानी प्लंजर और आपका केमिकल चार्ज और वीक लिंक, ये सबसे आपका क्या होता है, ट्रिपिंग डिवाइस तैयार होता है। तो एक तो आपका फ्यूजिंग का काम भी हो, हो रहा है, यानी सिल्वर मेल्ट हो रहा है, फिर फ्यूज लिंक आपका वीक लिंक मेल्ट हो रहा है और ओपन सर्किट हो रहा है, साथ ही साथ आपका प्लंजर ऊपर की तरफ जा रहा है और ये सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करा रहा है। तो ये आपका फ्यूज HRC Fuse की तरह यानी नॉर्मल फ्यूज की तरह भी काम कर रहा है और साथ ही साथ सर्किट ब्रेकर को भी ट्रिप करा रहा है, यानी डबल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है। एक यहाँ पर भी प्रोटेक्शन हो गया, ओपन हो गया, और साथ ही साथ सर्किट ब्रेकर को भी ओपन कराया, तो अब कोई भी फॉल्ट करंट सिस्टम के अंदर फ्लो नहीं होगा और पूरी तरह से आपका सिस्टम के अंदर फॉल्ट करंट इंटरप्शन का काम होगा। तो ये आपका HRC fuse with tripping device related बात हो गई, ठीक है। अब देखिए इसका एडवांटेज हमको क्या मिलता है, तो पहला एडवांटेज, बाकी कंस्ट्रक्शन संरचना तो पहले की तरह ही लगभग सेम है आपका, जैसा हम वहाँ पर, अ, एलिमेंट यूज़ कर रहे थे, यानी आपका last end brass end use कर रहे थे, बाकी पाउडर यूज़ कर रहे थे, सेम उसी तरह यहाँ पर भी सारा चीज़ है, लेकिन ऑपरेशन में थोड़ा सा डिफरेंस है यहाँ पर। और बाकी हमारे पास इसके माध्यम से एडवांटेज क्या मिलता है, तो एडवांटेज हमको ये मिलता है कि open all three phase with the help of circuit breaker. अब देखिए हो क्या रहा है कि यदि ये फ्यूज़ है तो फ्यूज़ किसी एक फेज वायर के साथ कनेक्टेड होता है, तीनों फेज में तो होगा नहीं कि जब भी फ्यूज़ कनेक्ट होगा तो सीरीज के अंदर किसी एक फेज वायर के अंदर कनेक्ट होगा। तो ये तो क्या करेगा, जब मेल्ट होगा ओपन होगा तो कोई एक फेज के अंदर फॉल्ट हुआ तो उस फेज को ना प्रोटेक्ट कर रहा है, उस फेज के अंदर जो शॉर्ट सर्किट हुआ उसको ओपन कर रहा है, लेकिन बाकी तो ओपन नहीं हुआ। तो ओवरऑल अगर आप देखिएगा तो पूरा थ्री फेज सिस्टम जो है वो अनबैलेंस हो जाएगा, क्योंकि एक ही फेज ओपन हुआ, बाकी दो के अंदर तो करंट फ्लो हो रहा है। तो अगर इस तरह का व्यवस्था हम लोग कर देते हैं ट्रिपिंग का व्यवस्था, तो ये क्या करेगा, सर्किट ब्रेकर को ट्रिप कराएगा। और यदि सर्किट ब्रेकर ट्रिप हुआ तो सर्किट ब्रेकर सिंगल फेज के लिए नहीं होता, थ्री फेज सिस्टम के लिए आपका काम करेगा और तीनों फेज को ओपन करा देगा, यानी पूरी तरह से तीनों फेज आपका ओपन हो जाएगा और सिस्टम आपका बैलेंस माना जाएगा, यानी तीनों आपका जो फॉल्ट हो रहा था तीनों फेज ओपन हो गया है और पूरी तरह से सप्लाई इंटरप्टेड हो गया है। तो एक फेज ऑपरेशन यहाँ पर हुआ, लेकिन सर्किट ब्रेकर की सहायता से तीनों फेज ओपन हो जाएगा और सर्किट यानी तीन थ्री फेज सिस्टम कंप्लीटली इंटरप्ट हो जाएगा फॉल्टी सेक्शन से। आ रहा समझ में? तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज हमको यहाँ पर मिलता है इस ट्रिपिंग डिवाइस की सहायता से कि open all three phase with the help of circuit breaker. एक फेज के अंदर फॉल्ट हुआ था, वहाँ पर इंटरप्शन हुआ, लेकिन इसके अलावा ये फेज क्या कर दिया, आपका सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करा दिया और ट्रिप कराने की वजह से तीनों फेज आपका ओपन हो गया और अब पूरी तरह से फॉल्टी सेक्शन से आपका हेल्दी सेक्शन अलग हो गया। ठीक है, दूसरा क्या है, इनएक्सपेंसिव सर्किट ब्रेकर। हमको फ़ायदा क्या मिला, यदि डायरेक्ट सर्किट ब्रेकर लगाते तो भी ऑपरेशन हो जाता, लेकिन अब चूंकि पहले ये इंटरप्ट हो जा रहा है, यानी पहले ये ब्रेक कर दे रहा फॉल्ट करंट को, तो अब सर्किट ब्रेकर तो सिर्फ बैकअप के ऐसा वहां पर काम कर रहा है, तो ये आपका क्या है, इनएक्सपेंसिव सर्किट ब्रेकर, यानी सर्किट ब्रेकर अब हमको महंगा लगाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम पहले ही फॉल्ट करंट को यहाँ पर इंटरप्ट कर चुके हैं। तो अब सर्किट ब्रेकर लोअर रेटिंग की भी होगी तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपके HRC Fuse की सहायता से हम लोग फॉल्ट करंट को ब्रेक कर चुके हैं, रोक चुके हैं, इंटरप्ट कर चुके हैं। ठीक है, तो इनएक्सपेंसिव सर्किट ब्रेकर हमको मिलता है। बाकी रेटिंग पहले की तरह ही HRC Fuse में जो होता था, लोअर रेटिंग हम लोग जो बात करते थे, यानी जिसमें ट्रिपिंग नहीं था, तो इसमें भी सेम लगभग वही रेटिंग की बात की गई, lower, eh, voltage, low voltage HRC Fuse with breaking capacity of 16,000 ampere to 30,000 ampere at 440 volts, यानी 440 वोल्ट पर इसकी आपकी रप्चरिंग कैपेसिटी, ब्रेकिंग कैपेसिटी कितना है, 16,000 एम्पियर से लेकर 30,000 एम्पियर, इतना हायर करंट को ये रप्चर कर सकता है, ब्रेक कर सकता है, रोक सकता है। ठीक है, तो ये HRC Fuse with tripping device से रिलेटेड बात हो गई। और अब तक जितना बात किया हम लोग, चाहे वो किट कैट फ्यूज हो, सिंपल HRC Fuse जिसको या कार्टेज फ्यूज भी बोल सकते हैं, या आप, अ, HRC Fuse With Tripping Device हो, ये सारा लो वोल्टेज फ्यूज था जो वोल्टेज 230 वोल्ट्स या 440 वोल्ट्स पर काम कर रहा था, तो ये आपका लोअर वोल्टेज पर काम कर रहा था। लेकिन अब जो हम बात करने जा रहे हैं वो हायर वोल्टेज पर बात करने जा रहे हैं, यानी 33 के वी, 132 के वी, इस तरह की जो हायर वोल्टेज है उस, उस वोल्टेज की बात करेंगे और वहाँ पर कौन सा फ्यूज़ यूज़ करेंगे उस वो बात करेंगे। तो आपका High voltage fuse जो होता है उसमें दो टाइप होता है, एक कार्टेज फ्यूज़ कहेंगे और दूसरा आपका लिक्विड फ्यूज़ होगा। ठीक है, तो कार्टेज फ्यूज़ का कहने का मतलब आपका, अ, सिमिलरली पहले की तरह आपका, अ, जो सिरामिक बॉडी होता था वो लगा हुआ होगा, ऊपर में कैप लगा होगा, सारा चीज़ लगभग सेम होगा। लेकिन यहाँ पर हाई वोल्टेज हम इसको प्रीफर करेंगे। तो इसके अंदर सबसे पहला चीज़ हम लोग क्या करते हैं, हेलिकल पाथ, यानी जो फ्यूज वायर होगा वो हेलिक्स टाइप्स का बना देते हैं। अ, हम तो यहाँ पर सिंपल स्टेट दिखा दें, लेकिन वास्तव में ये हेलिकल शेप का होगा और उसकी सहायता से क्या होता है, जो कोरोना इफेक्ट है, कोरोना इफेक्ट का मतलब हायर वोल्टेज पे जो सराउंडेड को चार्ज कर देता है वो, वो इसके अंदर नहीं होगा, क्योंकि हम इसको हेलिकल पाथ बना दे रहे हैं। तो हायर वोल्टेज पर प्रीफर करना है, इसीलिए नॉर्मल यानी स्ट्रेट वायर की जगह हेलिकल शेप का बनाते हैं, जिसकी वजह से हम हायर वोल्टेज पर भी इसको प्रीफर कर पाएंगे और उसके अंदर कोरोना लॉस कम होगा। तो पहला चीज़ इसके अंदर क्या होता है कि जो फ्यूज़ होगा, फ्यूज़ वायर, वो हेलिकल शेप का होगा। दूसरा इसके अंदर क्या करते हैं कि आपका दो टाइप का वायर, नॉर्मल स्थिति में तो सिंगल एक ही वायर यूज होगा फ्यूज वायर, लेकिन यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, दो दो वायर यूज करेंगे। अब पहला वायर क्या होगा आपका, सिल्वर वायर यूज होगा और दूसरा आपका टंगस्टन वायर होगा। ये दो वायर क्यों यूज करते हैं हम लोग, तो नॉर्मल स्थिति में यानी आपका फ्यूज, आपका सिस्टम मान के चलिए कोई फेज वायर है, इसके साथ सीरीज में कनेक्ट है, तो नॉर्मल करंट फ्लो होगा। तो नॉर्मल करंट कहाँ से फ्लो होगा, तो ये सिल्वर वाला रास्ता चूज करेगा। क्यों चूज करेगा, क्योंकि सिल्वर जो है सबसे अच्छा कंडक्टर है और कंडक्टेंस की वैल्यू हाई है, रेसिस्टेंस लो है, तो करंट ऑलवेज फॉलो होता है low resistance path, that's why we have the current follow this silver wire path. ठीक है, तो ये वाला पाथ फॉलो करेगा और इसके अंदर आपका ओमिक लॉस यानी नॉर्मल स्थिति के अंदर लॉसेस कम होगा। लेकिन जैसे ही फॉल्ट हो जाता है तो ये फ्यूज वायर क्या हो जाएगा, सिल्वर मेल्ट हो जाएगा और अब क्या करे होगा आपका, ये वाला वायर से आपका यानी आपका टंगस्टन वायर से फ्यूज आपका करंट फ्लो होने लगेगा। और इसकी टंगस्टन की वैल्यू हाई यानी आपका ये हाई रेसिस्टेंस हाई होता है, टेम्परेचर अच्छा सह सकता है, तो इसके अंदर क्या होगा, अब फॉल्ट स्थिति के अंदर ये वाला मेल्ट होगा और मेल्ट होने के बाद फिर आपका पूरा सर्किट जो है वो ओपन होगा। तो इसमें दो वायर यूज़ करेंगे, एक सिल्वर वायर और दूसरा आपका टंगस्टन वायर। यहाँ पर यूज़ करने से आपका ये हाई रेसिस्टेंस पाथ फॉलो करेगा आप, जिसकी वजह से आ, जो आपका आर्क फिनोमेनन है वो आपका पहले सिल्वर की तुलना में कम प्रोड्यूस होगा आर्क, और आसानी से ये क्या हो जाएगा, आर्क क्वेंचिंग का काम यानी आर्क बुझने का काम यहाँ पर होगा। ठीक है, तो ये आपका एक कार्टेज फ्यूज़ के अंदर आपका दो मेनली तौर से डिफरेंस है। नॉर्मल HRC Fuse थे, एक हेलिकल पाथ का, दूसरा आपका दो कंडक्टर यूज होगा, दो फ्यूज वायर यूज होगा, एक सिल्वर का दूसरा टंगस्टन का। नॉर्मल स्थिति में सिल्वर वायर से होता हुआ करंट फ्लो होगा और जब फॉल्ट होगा तो वो मेल्ट हो जाएगा, बाकी करंट इधर से फ्लो होगा टंगस्टन से और फिर टंगस्टन मेल्ट होगा और फिर आपका आर्क बुझेगा। ठीक है, बाकी इसकी रेटिंग कितना है तो हम लोग 33 केवी तक इसको प्रीफर कर सकते हैं, 33 केवी यानी 33,000 वोल्ट तक इस टाइप का high voltage cartridge type fuse को हम लोग प्रीफर कर सकते हैं। इसके अलावा कम रेटिंग पर भी 11 केवी या 6.6 केवी इस तरह के वोल्टेज के लिए भी हम लोग कार्टेज फ्यूज़ को बनाते हैं। बाकी इसकी ब्रेकिंग कैपेसिटी कितना है तो ब्रेकिंग कैपेसिटी ऑफ अबाउट 8700 एम्पेयर, ठीक है, यानी इतना फॉल्ट करंट को ये रोक सकता है, रप्चर कर सकता है। तो अब देखिए रप्चरिंग कैपेसिटी या ब्रेकिंग कैपेसिटी पहले से कम ही इसके अंदर, क्यों कम है, क्योंकि हायर वोल्टेज पर यूज़ करें और हायर वोल्टेज पर आपको मालूम है कि करंट की वैल्यू क्या होगी, लोअर होती है, तो यहाँ पर हमको उतना हाई करंट को ब्रेक करने की आवश्यकता नहीं है। <clears throat> तो इसकी रप्चरिंग ब्रेकिंग ब्रेकिंग कैपेसिटी कितना 8700 एम्पेयर होता है, जबकि यहाँ पर आप देख रहे हैं 16000 से लेकर 30000 एम्पेयर तक की बात कर रहे थे हम, लेकिन यहाँ पर उतना हायर कैपेसिटी नहीं चाहिए हमको, यानी फॉल्ट करंट उतना हेवी नहीं होगा, क्योंकि ये क्या हायर वोल्टेज पर आपका काम कर रहा है, जहाँ पर करंट की वैल्यू पहले की तुलना में लोअर वोल्टेज की तुलना में कम होती है। लेकिन वोल्टेज हाई है तो वोल्टेज हाई के अनुसार हमको क्या करना होगा, कोरोना इफेक्ट को देखना होगा। तो हेलिकल पाथ बना रहे हैं, बाकी दो वायर आपका हम इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं। तो ये कार्टेज फ्यूज से रिलेटेड बात हो गई। दूसरा आपका हाई वोल्टेज पर लिक्विड टाइप फ्यूज को यूज़ करते हैं। तो लिक्विड टाइप का मतलब लिक्विड यूज़ होगा इसमें मीडियम, यहाँ पर पाउडर यूज़ हो रहा था, लेकिन यहाँ पर आर्क बुझाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, लिक्विड यूज़ करेंगे। तो लिक्विड के रूप में क्या यूज़ करते हैं, तो कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है। तो ये कार्बन टेट्राक्लोराइड को हम लोग ऐसे लिक्विड यूज़ करेंगे जो आपका क्या करता है, यदि फ्यूज़ वायर आपका मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा, तो ये वहाँ पर आर्क को बुझाने का काम करेगा और बहुत आसानी से आर्क क्वेंचिंग का यानी आर्क बुझाने का काम होगा और फॉल्ट करंट पूरी तरह से इंटरप्ट होगा। तो सिंपल जो हमारा वहाँ पर पाउडर काम कर रहा था, सेम यहाँ पर आपका क्या काम करेगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड काम करेगा, ठीक है। तो ये लिक्विड फ्यूल हो गया। बाकी इसकी कैपेसिटी का है, they may be use for circuit up to hundred ampere, यानी नॉर्मल करंट की जो वैल्यू होगी वो आपका 100 एम्पेयर तक हम इसको यूज़ कर सकते हैं। Rated current on the system up to voltage rating, अब देखिए पहले से अब कितना वोल्टेज रेटिंग है इसका, तो बहुत ज़्यादा हायर वोल्टेज की अब बात कर रहे हैं हम लोग, तो 132 केवी जो लिक्विड टाइप है ये 132 केवी आपका तक हम लोग 132 केवी वोल्टेज तक हम क्या कर सकते हैं, इस टाइप को लिक्विड टाइप फ्यूज को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। And may have breaking capacity of 6000 यानी इकसठ सौ, छः हज़ार एक सौ एम्पेयर तक इसकी ब्रेकिंग कैपेसिटी होती है। तो ये आपका लिक्विड टाइप रिलेटेड बात हो गया। तो फ्यूज़ से रिलेटेड लगभग सारी बात हमने कर लिया। शुरू में आपका सिंपल फ्यूज़ के बारे में एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात किया था, फिर हम लोग cut off characteristics of fuse की बात किया, फिर हम लोग डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्यूज़ की बात किया जिसके अंदर Kit Kat fuse, HRC fuse देखा, और HRC Fuse के अंदर भी दो टाइप, एक नॉर्मल HRC Fuse और दूसरा आपका HRC Fuse with tripping device, और ये दोनों आपका इंक्लोज्ड टाइप फ्यूज़ होता है, यानी आपका बाहर से इन्वायरमेंट से इसका कोई संपर्क नहीं, क्लोजली होगा पूरा। दूसरा आपका high H V type fuse होगा, यानी हाई वोल्टेज के लिए प्रीफर करेंगे, ये भी आपका कार्टेज टाइप फ्यूज़ कहला होगा पहला, दूसरा आपका लिक्विड टाइप फ्यूज़ होगा, ठीक है। तो इस तरह से फ्यूज़ से रिलेटेड सारी बात हो गई। यदि फ्यूज़ के अंदर कोई डाउट है तो आप क्या कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। बाकी हम लोग इस पर लाइव क्लासेस के अंदर भी डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी नहीं, पहले हम लोग और थोड़ा सा टॉपिक देखेंगे सर्किट ब्रेकर का भी। सर्किट ब्रेकर के अंदर फिर हम लोग ये फ्यूज़ से रिलेटेड बात हुआ, अब इसके बाद सर्किट ब्रेकर से रिलेटेड बात करेंगे, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ देखेंगे और फिर यदि डाउट होगा तो हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.